तो hey everyone this is kd Kunal and this is the Toyota Glanza E M T. तो भाई कुछ दिनों पहले देखा होगा आप लोगों ने कि हमने गाड़ी उठाई थी Toyota glanza एंड इसकी डिलीवरी वीडियो डल चुकी थी, बट ये इसका ना फुल डिटेल वीडियो होने वाला है। हमने यही क्यों परचेज़ किया, यही वेरिएंट क्यों लिया एंड यही गाड़ी क्यों ली। मतलब बहुत से लोगों का क्वेश्चन था कि भाई बलेनो क्यों नहीं ली, तो मैं अभी आपको बताऊंगा बलेनो भी क्यों नहीं ली। देखो इसकी की कुछ ऐसी आपको देखने को मिलेगी जिस पर थोड़े बहुत मॉडिफिकेशंस, मतलब ये कवर लगवा लिया था मैंने। बाकी ये जो था ना ये की रिंग, ये टोयोटा वालों ने दिया था, अनंत टोयोटा जहाँ से ये गाड़ी ली थी वहाँ से हमें ये मतलब ये की रिंग मिला था गिफ्ट में। एंड ऐसी कुछ की थी। एंड ये देखो भाई इसके प्रोफाइल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है एंड काफ़ी ज़्यादा ये मतलब एग्रेसिव से लुक्स आप इसको कहाँ से कह सकते हो भाई, यहाँ से ये जो नीचे आपको ये कैमरी टाइप ये जो लुक मिलता है ना वो बहुत ज़्यादा बेहतरीन लगता है। मतलब बलेनो से इसका फ्रंट लुक काफ़ी बढ़िया लगता है, बाकी बैक तो इसका सेम ही रहने वाला है। एंड ये देखो यहाँ पे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स मिल जाएंगे, turn indicators and parking light आप देख सकते हो उसके अंदर जो जल रही है, मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसकी पार्किंग लाइट है। बाकी इसमें ना 60 वॉट के हेलोजन बल्ब्स आते हैं जिसको मैंने चेंज करवा के 220 वॉट लगवा दिया है एलईडी। हाँ भाई इसमें एलईडी इंस्टॉल हो चुकी हैं, मैं आपको जला के भी दिखाऊंगा अभी। नीचे आपको मिल जाते हैं ये फॉग लैम्प्स, मिलते नहीं हैं ये एक्चुअल में ना हमने एसेसरीज़ के तौर पे लिए थे, कंपनी के थ्रू ही लिए थे ताकि ना अच्छे से प्लेसमेंट हो जाए। एंड आफ्टर मार्केट भी नहीं मिलते हैं इसके ज़्यादातर जो है पार्ट्स। यहाँ पे देख सकते हो फुली एलईडी में है ये भी। एंड ये मैट ब्लैक ट्रीटमेंट पूरा ये कार्बन फाइबर फिनिश दी गई है। सेंटर में टोयोटा का लोगो आपको देखने को मिल जाएगा, ये क्रोम ट्रीटमेंट एंड यहाँ पे बोनेट आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। एंड साइड से मैं बात कर लूँ तो यहाँ पे देखो भाई गाड़ी के लुक्स एकदम गजब। एंड व्हील कवर्स आपको मिल जाते हैं कंपनी से की एंड टोयोटा का लोगो आपको मिल जाएगा सेंटर में ही, पंद्रह इंचेस के मिल जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हो one eighty five sixty five R fifteen. And थोड़ी बहुत गंदी हो गई है यार, बारिश बहुत हो रही है, आप मौसम भी देख सकते हो। फेंडर पे टर्न इंडिकेटर्स, मतलब यही सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंट करता है कि यहाँ पे जो है फेंडर का इंडिकेटर दिए गए हैं। ओ आर वी एम पे होते ना तो भाई बाहर से कोई बता नहीं सकता था कि ये टॉप वेरिएंट है या बेस वेरिएंट है। एंड ये क्रोम डोर हैंडल्स पे मैंने इंस्टॉल करवा लिया था बाद में। ये विंडो गार्निश भी आप देख रहे हो, ये भी बाद में ही इंस्टॉल हुई है। यहाँ पे डोर वाइजर्स वगैरह सारी चीज़ें, ऊपर एंटीना जो कि कंपनी वालों ने हमें दे दिया था ऐसे ही, क्योंकि यहाँ पे छोटा सा आता है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो ये मतलब ये गार्ड मतलब प्रोटेक्टर वगैरह लगवा दिए थे। साइड क्लैडिंग भी हमने बाद में ही इंस्टॉल करवाई है, क्योंकि डिलीवरी वीडियो में आपने देखा होगा कि इसमें कुछ भी नहीं था, मतलब कुछ भी नहीं था। ये क्रोम पार्ट सारा आप देख रहे हो, ये सारा जो है एसेसरीज़ का पार्ट है। पीछे आपको ये जो पार्ट है ना, ये क्रोम पार्ट, ये एसेसरीज़ का है सारा कुछ। डिफोकर्स मिल जाते हैं, हाई माउंट स्टॉप लैम्प, ये थोड़ा बहुत स्पॉइलर आप देख सकते हो। एंड ये फुली एलईडी में मिलता है, आप देख रहे हो यहाँ पे ये ये चीज़, ये फुल एलईडी है। यहाँ पे आपको पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे, यहाँ पे रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल नहीं जाता, मतलब ये डलवाया गया है बाहर से। बाकी बूट स्पेस की मैं बात कर लूँ तो ये देखो भाई, ये है इसका बूट, यहाँ पे पार्सल ट्रे। ये पार्सल ट्रे की कॉस्टिंग मैं बताऊँ, आफ्टर मार्केट डलवाई है। इसकी पार्किंग मतलब इसकी जो कॉस्टिंग है वो करीब करीब 1600 या 1700 रुपये थी, कंपनी से 1800 की बताई थी, बट ये ना काफ़ी बढ़िया है मतलब। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारा कुछ बूट स्पेस आपको मिल जाता है। एंड 300 प्लस लीटर्स का आपको बूट स्पेस मिल जाता है। नीचे आपको जो है यहाँ पे व्हील ऑफर कर दिया जाएगा, स्टील रिम व्हील आपको ऑफर कर दिया जाता है। एंड ये कुछ टूल्स वगैरह आपको यहाँ पे दे दिए जाते हैं। ये सीट जो देख रहे हो आप, ये सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट के साथ आती हैं। एंड बीच में भी आपको हेडरेस्ट दिया जाता है। मैं अंदर जाके बात करूँगा अभी, जब तक मैं आपको को पैसेंजर साइड दिखाता हूँ। तो ये देखो भाई, ये है को पैसेंजर साइड डोर। यहाँ पे आपको ये चीज़ मैट ब्लैक में ही मिलने वाली है। एंड ये देखो भाई कितना शानदार लगता है इसका इंटीरियर, मतलब कौन कहेगा ये बेस वेरिएंट है, क्योंकि मैंने इस पर ये बकेट वाले सीट्स जो हैं कवर वो भी इंस्टॉल करवा दिए हैं, जिससे इसकी जो है मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी नज़र आने लगी है। बाकी चलते हैं अंदर, बात कर लेते हैं इसके इंटीरियर में आपको क्या कुछ features मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ देख के आप ये मत समझना कि इसमें मतलब आप बिना की के मतलब अंदर जा सकते हो। एंड ये है भाई इसका इंटीरियर, जहाँ पे आपको ये बीच एंड ब्लैक कलर में कॉम्बिनेशन मिलने वाला है। चारों पावर विंडो, लॉक अनलॉक का बटन एंड विंडो लॉक का भी ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे बोतल होल्डर, जैसा कि आप अभी बोतल देख रहे हो। स्पीकर मैंने इसमें पाइनियर के इंस्टॉल करवा लिए थे, जिनका आउटपुट मुझे लगता है बहुत बढ़िया है। एंड यहाँ पे मैट ब्लैक ट्रीटमेंट, ये ग्लेंजा थोड़ा बेस कम है इनमें, मतलब बेस की मैं बात करूँ तो थोड़ा बेस कम मिलता है, बाकी सब एक नंबर है। एंड ये सीट कवर आप देख सकते हो यहाँ पे, ये मतलब फुली लेदर लगती हैं यार, और इनकी क्वालिटी ना बहुत ज़्यादा गजब है, बहुत ज़्यादा बढ़िया। एंड इसकी मैं कॉस्टिंग की बात कर लूँ तो ये करीब करीब मुझे पड़े थे आठ से नौ हज़ार तक के। बाकी बैठ के मैं बात करूँ भाई गाड़ी में, तो ये देखो भाई, ये है इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। भाई बहुत गजब लगता है यार देखने में, मतलब बहुत ही ज़्यादा गजब। यहाँ पे देख सकते हो आप सारी कुछ चीज़ें आपको 8000 तक आरपीएम मार्किंग देखने को मिल जाएगी। एंड 220 तक इसमें स्पीड मार्किंग आती है। गाड़ी अभी तक 89 किलोमीटर चल चुकी है। एंड इसकी माइलेज की अभी मैं कंफर्मेशन नहीं है, क्योंकि अभी मैंने इसका माइलेज टेस्ट नहीं किया है। बाकी आगे मैं बताते रहूँगा, जब तक चैनल को सब्सक्राइब करें भाई, वीडियो को लाइक करें। यहाँ पे विंडशील्ड भी काफ़ी बढ़िया है, कोई ब्लाइंड स्पॉट तो देखो मुझे लगता है बनता नहीं है, बट यहाँ से थोड़ा बहुत हो सकता है। यहाँ पे ये मिरर्स भी काफ़ी बढ़िया है, मतलब एडजस्ट आपको ये विंडो खोल के ही करने पड़ेंगे। एंड uh, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल एंड ये फॉग लैम्प्स के बटन आपको मिल जाते हैं अगर आप कंपनी से ही इंस्टॉल करवाते हो तो। यहाँ पे हेडलाइट लेवलर एंड ये इसका ऑटो स्टार्ट का फंक्शन आपको मिल जाता है आइडियल। एंड यहाँ पे स्टीयरिंग व्हील भाई बहुत लाइट है इसका, मतलब ये देखो मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो भाई कितना लाइट स्टीयरिंग व्हील है, मतलब कोई भी बच्चा इसको मतलब टर्न कर सकता है, इतना ज़्यादा लाइट है, मतलब बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। एंड अगर हम बात करें यहाँ पे देखो भाई कितना ज़्यादा मस्त लगती हैं ये चीज़ें यार। ये बलेनो में थोड़ी मिसिंग होती हैं, मुझे मेरे ख्याल से लगता है कि ये थोड़ी थोड़ी बलेनो में ना ये चीज़ मिसिंग है। ये पियानो ब्लैक ट्रीटमेंट, मतलब ये कॉम्बिनेशन जो है ना बहुत बेहतरीन है। बाकी यहाँ पे वहाँ पे सिल्वर आता है बलेनो में, एंड ये पूरा ब्लैक है। एंड ये आप देख सकते हो इंफोटेनमेंट, यहाँ पे Android Auto and Apple CarPlay wireless support करता है। एंड भाई इसकी क्वालिटी आप खुद देखो आपके सामने, ये इसका आउटपुट देखो भाई, मतलब बहुत स्मूथ है, स्मूथ काफ़ी है यार, ये बहुत ज़्यादा बढ़िया है। एंड अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आपको ये पार्किंग के लिए बटन मिल जाएगा, ऑटोमेटिक एसी बेस वेरिएंट से ही आपको ऑटोमेटिक एसी मिलता है। एंड यहाँ पे ये चार्जर हमने लिया था, बाकी यहाँ पे स्पेस आप देख सकते हो। एंड ये वाला परफ्यूम डलवाया था यार, बढ़िया है, मतलब इसका जो फ्रेगनेंस है ना वो बहुत बढ़िया है। ये five speed manual gear box देखने को मिल जाता है, मैनुअल हैंड ब्रेक देखने को मिल जाती है। ग्लव बॉक्स की अगर मैं साइज़ की बात करूँ तो बहुत ज़्यादा ठीक ठाक साइज़। बाकी आप यहाँ से इसका यूएसबी पोर्ट वगैरह जो है लगा सकते हो, मतलब इसमें अगर आपको कोई पेन ड्राइव वगैरह लगानी है तो वो आप कहाँ से लगाओगे, है ना, तो वो आप वहाँ से लगा सकते हो। यहाँ पे I R V M day night manual adjustment के साथ आ जाता है। एंड यहाँ पे आपको मिल जाता है, कोई भी टिकट होल्डर तो नहीं दिया गया है, बट आपको एक मतलब ये मिरर टाइप का, मतलब मिरर टाइप का बोल रहा हूँ यार मैं, मतलब ये सनवाइज़र दे दिया जाएगा। एंड यहाँ पे भी एक सनवाइज़र मिलता है जहाँ पे मतलब कोई भी मिरर वगैरह नहीं है, एयर बैग की वो बेसिंग वगैरह मिल जाती है। ये सॉफ्ट फोल्ड के साथ आपको दे दिए जाते हैं। एंड भाई चलते हैं पीछे और बात कर लेते हैं इसके सेकंड रो में आपको क्या कुछ स्पेस मिल जाता है। तो देखो भाई अभी तक मैं सेकंड रो में चलती हुई गाड़ी में नहीं बैठा हूँ, मतलब वैसे ही बैठ के देखा है मैंने, बहुत बढ़िया लगता है। पीछे स्पेस वाइज मैं बात करूँ ना, बहुत बढ़िया लगता है। मैं आपको चल के दिखाता हूँ एक सेकेंड। तो आप ये देख सकते हो डोर, यहाँ पे पावर विंडो का कंट्रोल आपको मिलता है। एंड ये सॉफ्ट टच मिल जाते हैं, ये मैट ब्लैक ट्रीटमेंट में इंटीरियर के डोर हैंडल्स, बाकी ये दोनों चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। एंड ये पीछे कुछ यार ये छोटा मतलब आया था यार, मतलब मैंने बोला भी था ये बहुत ज़्यादा छोटा है, कम से कम यहाँ तक तो कवर करना चाहिए था। चलो ठीक है कोई बात नहीं। बाकी पीछे आप देख सकते हो ये कुछ ऐसे कुछ मैट देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको चार्जिंग पोर्ट पीछे भी दे दिया जाता है, ये काफ़ी बढ़िया चीज़ है। एंड भाई स्पेस कहाँ मिल जाएगा आपको ऐसा, बताओ कहाँ मिलेगा ऐसा स्पेस? ये देखो भाई पीछे से, भाई आप खुद कमेंट करके बताओ कैसा लग रहा है अभी आपको आगे का केबिन कैसा लग रहा है यार। मुझे क्योंकि बहुत अच्छा लगता है कि अगर आपको सात Lakh मतलब साढ़े सात प्लस में ऐसी कोई गाड़ी मिल जाती है जिसमें आपको बस एक इंफोटेनमेंट डलवाना है, बाकी आपको पूरा इंटीरियर बहुत ज़्यादा गजब बन जाता है। यहाँ पे एक लाइट भी मिल जाती है, पीछे तीन तीन हेडरेस्ट, तीनों के तीनों एडजस्टेबल, आगे दोनों के दोनों ये एडजस्टेबल मिल जाते हैं, तो मतलब बहुत ज़्यादा बढ़िया है। बाकी इंजन पे चलते हैं। इसमें इंजन देखो मैं आपको बता देता हूँ, 1.2 लीटर्स का पेट्रोल इंजन है, फोर सिलेंडर इंजन है, काफ़ी ज़्यादा रिफाइन है, 89 कुछ बीएचपी आपको निकाल के दे देगा।
And one one three N M तक का टॉर्क आपको आराम से निकाल के दे देता है। चलते हैं भाई, माइलेज 22 का क्लेम करती है कंपनी। बाकी मैं आपको दिखा देता हूँ इसका इंजन, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो भाई ये है इसका इंजन, यहाँ पे इंसुलेशन मिल जाती है। सो वीडियो एंड तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जो भी कोई डाउट्स हों आगे भी पूछ लेना है भाई, गाड़ी मेरी है, मैं आराम से इसको कवर कर दूंगा। Thank you so much for watching.